Dear student, we have to discuss about the world population and its associated impact. हम दो इम्पैक्ट को फोकस कर रहे हैं इस वक्त, और पहला इम्पैक्ट जो है वो हमारे पास फूड प्रॉब्लम है और दूसरा इम्पैक्ट जो है वो हमारे पास क्लीन वाटर है। हम इससे पहले एमडीजीज़ के अंदर जो है हम बात कर चुके हैं मिलेनियम डेवलपमेंट गोल के अंदर, और फिर हमने sustainable development गोल के अंदर जो है ना उसकी सस्टेनेबिलिटी के लिए हमने टारगेट्स भी बनाए हैं कि पॉवर्टी को हमने ख़त्म करना है। अब जब पॉवर्टी को ख़त्म करना है तो हमने फूड की अवेलेबिलिटी करानी है, और जब हमने फूड की अवेलेबिलिटी करानी है तो फूड की एसोसिएटेड जो हमारे पास असेसमेंट है रिगार्डिंग कि हमें रिक्वायर्ड फूड कितना है, वो हमारी प्लानिंग का हिस्सा है। अब देखें, अगर हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो हमारी कंट्रोल में नहीं होती या कंट्रोल नहीं होती, हम एस्टिमेटेड पॉपुलेशन के साथ नहीं अलाइन होते, जितना एस्टिमेट किया जा रहा है कि अगले पाँच सालों में हमारे बच्चे कितने होंगे, हमारी आबादी बढ़ेगी कितनी, हमारा डेथ रेट कितना होगा और उसके बाद आने वाले जो नए बच्चे हैं उनका रेट कितना होगा, अगर ये हमारा बैलेंस जो कि हमारी प्लानिंग का हिस्सा है, हमारी उस प्लानिंग के मुताबिक अगर ये नहीं है तो जो हमारे दो बड़े इशू हैं वो हमारे पास है फूड और क्लीन वाटर। पहली, पहला इशू जो है वो फूड के साथ जो रिलेटेड है वो है फूड की अवेलेबिलिटी, कि फूड अवेलेबल होना चाहिए। फिर दूसरे नंबर पे आते हैं असेस। अब लाजिम बात है कि जिस लिहाज से हमारी ग्रोथ बढ़ रही होती है, हमें हमारी फूड जो है उसकी जो प्रोडक्शन है उसको भी उसी लिहाज से बढ़ाना है। अब हमारे पास हमें गंदम चाहिए, हमें चावल चाहिए, हमें ब्रेड चाहिए, हमें बटर चाहिए, हमें मिल्क चाहिए, लॉट ऑफ the things. जब हम फूड की बात करते हैं तो एक बड़ा लफ्ज़ है फूड का। अब हर प्रोडक्शन, हर जो प्रोडक्ट है उसकी रिक्वायर्ड प्रोडक्शन जो है वो हमारे पास एस्टिमेट होती है। अगर हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ जो है वो अप्रोप्रिएट नहीं होगा तो हमारा पहला प्रॉब्लम क्या होगा? वो हमारे पास होगा कि हमारी फूड की अवेलेबिलिटी। क्योंकि जब हम सस्टेनेबल की बात करते हैं तो sustainable development के अंदर हमारी फूड की अवेलेबिलिटी भी है और फिर असेस भी है।
क्लीन वाटर की अवेलेबिलिटी भी है और फिर असेस भी है। और अगर हमारे पास फूड उस अंदाज में उसकी प्रोडक्शन नहीं हो पाई, क्योंकि वो हमारी प्लानिंग का हिस्सा है, क्योंकि उसके साथ रिलेटेड फार्मर है, फार्मर के साथ रिलेटेड हमारे पास लैंड है, लैंड के साथ रिलेटेड हमारे पास वो उसकी प्रोडक्शन के साथ रिलेटेड जैसे फर्टिलाइज़र है, इलेक्ट्रिसिटी है, वो तमाम चीज़ें जो उसके साथ रिलेटेड हैं उनकी अवेलेबिलिटी है। यानी फूड को की प्रोडक्शन के लिए उसकी रिलेटेड जो एसेसरीज हैं वो भी हमने बना के देनी है। तो लिहाजा अगर हम देखें तो हमारे पास फूड और clean water, same condition for the clean water है। पहली बात क्लीन का वाटर की अवेलेबिलिटी। अब जैसे देखें कि हमने वहाँ पे पहले भी एक इसके ऊपर लेक्चर के ऊपर बात कर चुके हुए हैं कि हमने जो नई हमारे पास है कि अगर हम अपने पानी को सेव नहीं करते तो 70% पानी चाहिए हमें इरिगेशन के लिए, 70% चाहिए हमारी जो प्रोडक्शन है उसके लिए, जो फूड प्रोडक्शन है। अब देखिए जहां पे हमारे पास क्लीन वाटर एक हमें चाहिए पीने के लिए, दूसरा हमें चाहिए इरिगेशन के लिए, और हमने कहा था कि अगर हम पानी को सेव नहीं करते, इसी लिहाज से पानी को सेव भी करना है और दूसरी बात यह है कि पॉपुलेशन को कंट्रोल भी करना है। अगर हमारी पॉपुलेशन कंट्रोल नहीं होती तो इसका मतलब है कि पहला फैक्टर जो आएगा वो हमारे पास आ जाएगा शॉर्टेज ऑफ क्लीन वाटर। अब शॉर्टेज दो तरह की है। पहली शॉर्टेज है कि हमारे पीने के लिए पानी की अवेलेबिलिटी है, दूसरी शॉर्टेज है हमारे पास इरिगेशन के लिए है। अब देखिए इरिगेशन का डायरेक्ट ताल्लुक है फूड के साथ, क्योंकि फूड की प्रोडक्शन होगी तो फूड अवेलेबल होगा, अवेलेबिलिटी होगी तो हमारा प्रोसेस होगा। तो इसका अंदाज़ा अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ अगर हमारे प्लानिंग के साथ, और प्लानिंग के अंदर जो हमने दो बातें इस वक्त हम बात कर रहे हैं, जिसको हम बात करना चाह रहे हैं, वो है फूड की प्लानिंग और क्लीन वाटर की प्लानिंग। अब ये देखें कि ये दोनों अगर हमारे पास अवेलेबल नहीं है, अगर इनकी प्लानिंग अप्रोप्रिएट नहीं है और अगर हमारे पास इसकी शॉर्टेज हो जाती है, तो हमारे पास हमारे जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उन सारे के ऊपर इसका असर पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ अगर कंट्रोल नहीं होती तो हमारा जो असर पड़ेगा पहले नंबर पे फूड के ऊपर, कि फूड की अवेलेबिलिटी के ऊपर, क्योंकि असेस तो अगली बात है ना, पहले नंबर पे फूड की अवेलेबिलिटी और दूसरे नंबर पे क्लीन वाटर की अवेलेबिलिटी, कि क्लीन वाटर भी हमारे पास अवेलेबल नहीं हो। तो लिहाजा इसके अंदर हमें चाहिए कि हमारी पॉपुलेशन की ग्रोथ को जो है उसको हम कंट्रोल करें, वरना इसके ये दो इम्पैक्ट जो है वो इस पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज होंगे।